हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी YouTube channel my kitchen recipe में स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी मटर छोले की रेसिपी और ये मैं पनीर के साथ बनाऊँगी, वो भी बिना प्याज और लहसुन की। ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। इससे पहले मटर छोले की और एक रेसिपी अपलोड किए हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और वीडियो को बिना स्किप करके शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए। तो मैंने मटर छोले लिए हैं 200 ग्राम और इसे मैंने चार घंटे तक भूनने के लिए छोड़ दिए थे। और आलू भी लिए हैं तीन मीडियम साइज़ का और इसके छिलके हटाकर आधे इंच में कट कर लिए हैं। अब इन दोनों चीज़ों को बॉईल करेंगे। तो इसके लिए कुकर लेंगे और कुकर में डाल देंगे मटर आलू, साथ में डाल देंगे आधा चम्मच नमक, एक चौथाई खाने वाला सोडा और एक गिलास पानी। इसे तीन सीटी पर उबाल लेंगे। तो देखिए कुकर में सीटी पड़ने लगे हैं। अब कुकर का स्टीम निकलने तक बाकी काम कर लेते हैं। एक कटोरी लेंगे और कटोरी में डाल देंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच धनिया, एक इंच अदरक। इन सारे मसाले को पेस्ट बना लेंगे। तो ये रहा हमारा मसाला पेस्ट बनके तैयार है। और एक प्लेट में लिए हैं तीन छोटे वाले टमाटर, चाहे तो आप बड़े वाले भी ले सकते हैं। चार हरी मिर्ची, टमाटर और हरी मिर्ची दोनों एक साथ पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए हमारा पेस्ट बन चुके हैं। और ये मटर छोले पनीर की रेसिपी है, तो पनीर तो लेना ही पड़ेगा। एक प्लेट में लेंगे पनीर और पनीर को पीसेस में कट कर लेंगे। छोटे बड़े अपने हिसाब से कट कीजिएगा। लगभग मैंने 250 ग्राम पनीर लिए हैं। तो देखिए मैंने पनीर को कट कर लिए हैं। कढ़ाई चढ़ा दिए हैं चूल्हे पर। कढ़ाई गर्म हो गए हैं। चार चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को चारों ओर फैला लेंगे और कटी हुई पनीर डाल देंगे। इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्राई हो गए हैं। अब इसे निकाल लेंगे। तो देख ही सकते हैं मैंने ज़्यादा फ्राई नहीं किए हैं। इसी कढ़ाई में फिर से चार चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को अब हम गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो चुके हैं। अब तेल में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जीरा, एक सूखी मिर्ची, एक इंच मैंगो वाला अदरक, दो तेज़पत्ता। अगर आपके पास मैंगो वाला अदरक ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। सारी चीज़ों को भून लेंगे। मैं एक चौथाई चम्मच हींग भी डाल रही हूँ। हींग डालने से खुशबू बहुत अच्छे आते हैं और टेस्टी भी होते हैं। मैं प्याज लहसुन नहीं डाल रही हूँ। खड़े मसाले भून लिए हैं। अब डाल देंगे पेस्ट की हुई टमाटर। टमाटर को कवर करके भून लेंगे। तो देखिए टमाटर भून लिए हैं। अब डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच मिर्ची। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग डालें। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, ये तीखा नहीं होते हैं।
मिला ले। अब डाल देंगे खड़े मसाले पेस्ट की हुई। मसाले के साथ कवर करके भूने। इन खड़े मसाले को मैंने सिलबट्टे से पेस्ट बनाए हैं। मसाले को ज़्यादा नहीं भूनेंगे, सिर्फ़ एक मिनट ही भूनेंगे। मसाले बहुत सूखे सूखे लग रहे हैं तो तीन से चार चम्मच पानी डाल देंगे। पानी को मसाले के साथ मिला लें। दही लिए हैं चार से पाँच चम्मच, इसे अच्छी तरह से फेंट लें। फिर डाल दें मसाले के साथ और स्वाद अनुसार नमक। दही और मसाले भून लेंगे लगभग दो से तीन मिनट तक। देखिए हमारा मसाला भून चुके हैं और मसाले से तेल भी अलग हो गए हैं। इधर कुकर का स्टीम निकल चुके हैं। एक बार दबाकर चेक कर लेती हूँ। मटर हमारा दब रहे हैं, यानी कि मटर और आलू बॉईल हो गए हैं। अब मसाले में बॉईल की हुई मटर और आलू डाल देंगे पानी के साथ। इसे मिला लें। कवर कर देंगे दो से तीन मिनट तक, ताकि आलू में मसाले का फ्लेवर जा सके। तीन मिनट बाद फ्राई की हुई पनीर भी डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच चना मसाला और कुछ कसूरी मेथी डाल देंगे। इसे मिला लें। कवर कर दे एक मिनट तक। तो हमारा मटर छोले पनीर बनके तैयार है और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए रोटी पराठे पूरी के साथ। आज की रेसिपी आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे चैनल में किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अच्छे रहिए, खुश रहिए और एक बार ये मटर छोले पनीर बनाकर ज़रूर देखिए।